बाबा हरिदास की, बजरंग बली की, दिचाऊ गांव की, स्पोर्ट्स एकेडमी की, सतवंती मैडम की, नीलम कृष्ण पहलवान की, नंगली गांव की, भारत माता की।
दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar kyari Hindi News channel में। और इस समय मैं मौजूद हूं दिल्ली प्रदेश के नजफगढ़ में। नजफगढ़ में केपी फार्म हाउस पर मैं मौजूद हूं, जहां पर आप मेरे पीछे वीडियो में देख पा रहे हैं, यहां पर दिल्ली प्रदेश की वो होनहार कबड्डी की खिलाड़ी हैं जिन्होंने स्टेट चैंपियनशिप जीती है, दिल्ली स्टेट कबड्डी चैंपियनशिप। और पहले इसी टीम ने, जो दिचाऊ स्पोर्ट्स क्लब है, उसने जूनियर स्टेट चैंपियनशिप जीती थी और अब senior Delhi state women kabbadi championship जीत कर ये लौटे हैं और आज इनका भव्य स्वागत सम्मान समारोह आयोजित किया जा रहा है दिचाऊ कला वार्ड के निवर्तमान पार्षद श्रीमती नीलम कृष्ण पहलवान और कृष्ण पहलवान के द्वारा। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर बड़ी संख्या में लड़कियां हैं जो लगातार दिचाऊ स्पोर्ट्स क्लब एकेडमी में अपना पसीना बहाती हैं और उनकी कोच जो सतवंती जी हैं, लगातार यह दूसरी बड़ी उपलब्धि है नजफगढ़ क्षेत्र के लिए, पूरे दिल्ली प्रदेश के लिए। तो बात की शुरुआत करते हैं सबसे पहले नीलम कृष्ण पहलवान जी से। नीलम जी, बड़ा अच्छा अवसर है, आज एक बार फिर से हमारी बेटियों ने परचम लहराया है दिल्ली स्टेट कबड्डी चैंपियनशिप जीत करके। सबसे पहले क्या कहना चाहेंगे?
देखिए संजय जी, सबसे पहले तो मैं दोनों गांव दिचाऊ और नंगली की सरदारी को नमन करती हूं और दोनों गांव की तरफ से स्पोर्ट्स क्लब दिचाऊ की टीम का आज स्वागत किया जा रहा है। इसमें सबसे हार्दिक धन्यवाद मैं कोच मैडम सतवंती का करती हूं।
एक बार जोरदार तालियां कोच आपके लिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। दिचाऊ गांव की स्पोर्ट्स एकेडमी जिसका आज यहां पर नीलम जी ने फूलों की माला पहना करके और नोटों की माला पहना करके, मिठाई खिला करके स्वागत सम्मान किया है।
ये आपने संजय जी कुछ महीने पहले एक कवरेज और की थी, वो थी जूनियर लड़कियों की जो स्टेट लेवल पे गोल्ड मेडल लेके आई थी। आज ये सीनियर लड़कियों की है जो दिल्ली स्टेट में जिन्होंने अपना परचम लहराने का काम किया है और ये सबसे बड़ा दिल्ली का टूर्नामेंट होता है जिसमें इन्होंने विजय हासिल की है। तो ये दिचाऊ और नंगली गांव के लिए बड़ी खुशी की बात है। और समय समय पर नजफगढ़ तो खेलों का गढ़ रहा है। आपने देखा होगा कि बच्चों से लेकर जवान से लेकर अब तो बुजुर्गों ने भी अपना परचम विश्व में लहराने का काम किया है, जो कि साक्षात्कार उदाहरण है भगवानी देवी का, जिनका कल हम सब ने स्वागत किया था। और मैं तो सभी लड़कियों को बहुत बहुत बधाई देती हूँ, मैडम को बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद करती हूँ जिन्होंने लड़कियों के ऊपर इतनी मेहनत की है। तो आप सबका पूरा तय दिल से दिचाऊ और नंगली गांव के दोबारा बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद और स्वागत।
जी मैम, बड़ी अच्छी उपलब्धि मानी जा रही है और आज स्वयं नीलम कृष्ण पहलवान परिवार के द्वारा आपका नोटों की और फूलों की मालाओं से स्वागत किया गया है। एक ही वर्ष में दो लगातार उपलब्धियां, पहले जूनियर चैंपियनशिप और अब सीनियर चैंपियनशिप जीतने के बाद कैसा महसूस करते हैं?
बहुत अच्छा लगता है और एक ऐसा है जैसे मैंने यहाँ पे दिचाऊ गांव में स्कूल में 97 में ज्वाइनिंग की थी। लगातार 24-25 साल हो गए मुझे इसी गांव में जॉब करते हुए और मेरा एक मतलब अपने गांव से भी ज़्यादा लगाव हो गया है और मैं सुबह भी और शाम भी जो एक्स्ट्रा टाइम देना चाहती हूँ, मैं सोचती हूँ अगर बच्चों को मतलब अच्छा मोटिवेट करें, खासकर गर्ल्स को, क्योंकि लड़कियों को मतलब फैमिली वाले आगे बढ़ाते नहीं हैं, उनको मैं निकाल के लेके आती हूँ और थोड़ा मोटिवेट करती हूँ, पेरेंट्स को भी समझाती हूँ और आगे तक इनको रास्ता दिखाते हैं और अच्छी सुबह से हम मेहनत करवाते हैं।
बहुत बढ़िया। और देखिए कुछ खिलाड़ियों से भी मैं बात करना चाहूंगा। क्या नाम है बेटे आपका?
महिमा चौधरी।
अच्छा महिमा, कैसा लग रहा है कप हाथ में लिए हुए और सीनियर दिल्ली स्टेट चैंपियनशिप बहुत बड़ा टूर्नामेंट है?
जी जी बहुत खुशी हो रही है। जो हम दिन रात सुबह शाम मेहनत करते हैं, पूरे साल मेहनत करते हैं, उसका ये एक दिन का फल होता है और हमें बहुत खुशी हो रही है कि हमारी टीम ने गोल्ड मेडल जीता है सीनियर वुमेन कबड्डी चैम्पियनशिप में। हम लोग ऐसे ही मेहनत करते रहेंगे और आगे और भी जितने टूर्नामेंट्स होंगे उनमें गोल्ड मेडल लाने की पूरी कोशिश करेंगे।
वेरी गुड, एक बार जोरदार तालियां। जी हाँ, बहुत बढ़िया। और ये एक कोच की लगातार मेहनत, निरंतर अनुशासन के साथ कोच का लगातार बच्चों के भविष्य को सुधारने का फल अब दिखाई देने लगा है। दिचाऊ और नंगली लगभग इस क्षेत्र की लड़कियां हैं, ये सारी लड़कियां जो आप देख पा रहे हैं, जिन्होंने लगातार दिल्ली स्टेट की ये दूसरी बड़ी चैंपियनशिप जीती है। आपका क्या नाम है बेटा?
अंजलि।
अंजलि, क्या कहेंगे आप, इतना बड़ी प्रतियोगिता आपने जीती है?
सबसे पहली बात तो ये बहुत बड़ा टूर्नामेंट है हमारे लिए कि हमने इसमें गोल्ड जीता है, और दूसरी बात ये कि हमारी मैम जी का सपना था कि हम सीनियर स्टेट में गोल्ड मेडल लेकर आएँ।
वेरी गुड। तो आगे आपने क्या सोचा है?
जी।
आगे एशियाई चैंपियनशिप है, वर्ल्ड चैंपियनशिप, क्या सोचा है?
जी, उसके लिए भी तैयारी पूरी करेंगे अब हमारे ग्राउंड से। जी।
जी चलिए, आपने देखा कि सम्मान किसी भी खिलाड़ी को प्रोत्साहित करता है कि वो जीवन में और आगे बढ़ें। और नीलम कृष्ण पहलवान जी जो लगातार अपने क्षेत्र ही नहीं आसपास के हरियाणा प्रदेश के भी उन खिलाड़ियों के स्वागत में तत्पर नजर आती हैं जो इस तरह की उपलब्धियां हासिल करती हैं। और आज एक बार फिर से नजफगढ़ की इन बेटियों ने अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया है। राज्य स्तरीय यह सीनियर चैंपियनशिप जो कबड्डी की चैंपियनशिप थी, उसका मेडल जीत करके, गोल्ड मेडल जीत करके इन्होंने एक बार फिर से नजफगढ़ का नाम रोशन किया है। हमारे साथ कृष्ण पहलवान जी भी हैं जो स्वयं कबड्डी के एक बेहतरीन खिलाड़ी रहे हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे। नजफगढ़ की बेटियों ने एक बार फिर से परचम लहराया है, क्या कहना चाहेंगे?
संजय भाई, नजफगढ़ की तो बेटियां नहीं, यहाँ की तो ताई चाची भी परचम लहरा रही है।
जी बिल्कुल।
और चौरानवे साल की बुजुर्ग ने भी अभी झंडे गाड़ आई विदेश में, और ये हमारी बेटियां हैं, ये एक दिन मेरा विश्वास है ये एशियाड में भी जाएंगे और मेडल भी लेकर आएंगे।
बहुत बढ़िया, जोरदार तालियां एक बार, बहुत बढ़िया। और देखिए बिल्कुल बिल्कुल जाएंगी, इन्हीं में से वो बेटियां होंगी जो भारत देश का नाम रोशन करेंगी, विदेश की धरती पर भारत का लोहा मनवाएंगी। ऐसी आज यहां पर बधाई दी गई है कृष्ण पहलवान जी के द्वारा, ऐसी उम्मीद जाहिर की गई है। बहुत खुशी का अवसर है, क्या कहना चाहेंगे?
बड़ी अच्छी लग रहा है, बड़ा खुशी का है। अब भाई अपने गांव की लड़कियां जो है मेडल जीत के लाई है। बहुत बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया।
बहुत ही अच्छा लग रहा है। हमारे स्कूल का नाम रोशन हुआ, गांव का नंगली दिचाऊ का नाम रोशन हुआ और हमारी निगम पार्षद खेलों के मामले में बहुत ही सपोर्ट करती है,
जहां भी बच्चे जीत के आते हैं वहीं पहुंच जाती हैं,
पहुंच जाती है। और कृष्ण पहलवान है, ये खेलों के बारे में बहुत सपोर्ट करते हैं। कोई भी बच्चा हो, हरियाणा का हो, नजफगढ़ का हो, एक बार पता लग जाओ उनकी मदद
करते हैं। जी हाँ दोस्तों, और देखिए बगैर सहयोग के ये खिलाड़ी, बगैर सहयोग के और बगैर प्रोत्साहन के और बगैर दिशा निर्देश के इतना आगे नहीं बढ़ पाते हैं। इसमें मुख्य योगदान कोच साहिबा का है, जिन्होंने लगातार यहां पर दिचाऊ की इस धरा पर लड़कियों को प्रोत्साहित किया। शुरू में जो दिक्कतें आई वो आप सबको पता है, किस तरह से लड़कियों को इन्होंने घर से बाहर निकाला, उनके माँ-बाप का विश्वास जीता और लगातार सफलता दर सफलता आज इन्होंने वो मुकाम हासिल कर लिया है कि आज दिचाऊ, नंगली और समस्त नजफगढ़ क्षेत्र का नाम रोशन किया है। नीलम जी, बड़ी बेहतरीन उपलब्धि है वैसे तो, लेकिन फिर भी दिचाऊ में ये प्रैक्टिस करती हैं। दिचाऊ की ज़्यादातर लड़कियां हैं, नंगली की लड़कियां हैं, बड़ा गर्व महसूस होता होगा।
जी बिल्कुल, देखिए बेटियां तो दिचाऊ की, नंगली की या कहीं की भी हो, बेटियां तो बेटियां ही होती हैं। और मैं तो बेटियों के लिए यही बोलूँगी कि बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ और बेटी खिलाओ।
बहुत बढ़िया, एक बार जोरदार तालियां। बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ और बेटियों को खिलाओ और इसी तरह जीत के मेडल पाओ और खुशियां मनाओ। जी हाँ दोस्तों, हमारी भारत देश की बेटियां हैं, ये दिल्ली देहात की नजफगढ़ की बेटियां हैं, जिन्होंने आज अपने माता-पिता का, अपने गुरुजनों का और इस क्षेत्र का, नीलम जी यहाँ की पार्षद हैं, इसलिए आज नीलम जी भी खुश नजर आ रही हैं, बड़ी गौरवान्वित महसूस हो रही हैं कि लगातार नजफगढ़ की बेटियां मान बढ़ा रही हैं। बहुत बड़ा यह अवसर है। जी
देखिए संजय जी, बेटियां अपने एक कुल को ही नहीं, दो कुलों का नाम रोशन करती हैं। अगर बेटियों को अच्छे संस्कार, अच्छी शिक्षा और अच्छा सपोर्ट दिया जाए तो दुनिया में कोई भी ऐसा फील्ड नहीं है जहां वो कामयाब नहीं हो सकती। तो मेरा तो आपके माध्यम से सभी के लिए ये संदेश है कि अगर आपकी बेटी में टैलेंट है तो उस टैलेंट को आगे बढ़ाने में अपनी बेटी का सहयोग करें। और मैं आपके माध्यम से ये भी बात रखना चाहूँगी कि अगर किसी बेटी के पास कोई सहायता नहीं है या किसी चीज़ का सहयोग चाहिए तो हमेशा से कृष्ण पहलवान परिवार सहयोग में था और आगे भी रहेगा। तन मन धन से हम उन बच्चों के लिए सहयोग करेंगे जो हमारे क्षेत्र का, हमारे देश का नाम रोशन करने में सहयोग करेगा।
बहुत बढ़िया। और देखिए यही यही एक जनप्रतिनिधि का यही दायित्व है। एक जनता की चुनी हुई प्रतिनिधि है नीलम कृष्ण पहलवान जी। इनका पूरा परिवार कृष्ण पहलवान जी पूर्व में पार्षद रह चुके हैं। स्वर्गीय भरत सिंह जी ने यहाँ से विधायक के तौर पर इस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया था और आज नक्शे कदम पर चलते हुए नीलम कृष्ण पहलवान जी ने संकल्प लिया है कि उनका पूरा परिवार खेल खिलाड़ियों के लिए हमेशा समर्पित रहेगा। ये बहुत बड़ी बात है। तो चलिए मैं कुछ समय और लेना चाहता हूँ इन खिलाड़ियों का परिचय मैं दो मिनट के लिए आपसे कराना चाहता हूँ। बेटे क्या नाम है?
प्रांजल।
प्रांचल, वेरी गुड। तो इसका जीत का श्रेय किसको देना चाहेंगे?
पूरा श्रेय हमारी मैडम जी को जाता है। ये सुबह शाम हमारे लिए हमारे लिए आती हैं, प्रैक्टिस कराती हैं। पूरे नजफगढ़ या कहीं भी देख लो, कोई भी फ्री कोचिंग नहीं देता, सिर्फ एक हमारी मैडम के अलावा। वो पूरा दिन हम पे, मतलब कि सुबह देख लो, शाम देख लो, कई बार तो ऐसा होता है कि मैम स्कूल से वापस घर भी नहीं जाती हैं, सीधा डायरेक्ट शाम की प्रैक्टिस कराते हैं। तो इससे ज़्यादा बेटर कोच हमें, मुझे नहीं लगता कहीं पूरी दिल्ली या फिर इंडिया में मिलेगा।
वेरी गुड, वेरी गुड। आपका क्या नाम बेटा?
जोशना।
जोशी। आपका क्या नाम बेटे?
यास्मीन।
जोर से बोलो। वेरी गुड। यास्मीन जी आप तो जूनियर टीम में भी थे।
हाँ जी।
वेरी गुड। आपका क्या नाम है?
Vidhi.
Vidhi.
Deepika.
Sakshi.
Sakshi, very good.
Anjali.
Anjali.
Mahima.
Mahima, very good.
Nikita.
Nikita.
Vipanshi. Vipanshi.
Vipanshi.
Muskan.
Muskan, very good.
Manisha.
Manisha.
Sonam.
Sonam, very good.
Nisha.
Nisha, very good.
Ritika.
Ji.
Ishu.
तो दोस्तों ये परिचय आपने देखा कि वो हमारी बेटियां हैं जो निश्चित तौर से आगे बढ़ेंगी। पहलवान जी का दावा है एशियाई चैंपियनशिप में भाग लेंगी और एक दिन निश्चित तौर से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नाम रोशन करेंगी। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पर्दे के पीछे पर्दे के पीछे रह करके भी एक बड़ा काम करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से जय जयकार बोलने वालों का महत्व है और युद्ध में हौसला बढ़ाने वालों का महत्व है, इसी तरह खेलों में भी पीछे से रह करके सपोर्ट करने वालों का बड़ा महत्व है। ऐसे ही हमारे किरदार बबलू जी हैं। बहुत बहुत बधाई हो आपको, आपकी मेहनत रंग लाई है और आज आपके चेहरे पर जी
संजय जी, मेहनत तो मैं सतवंती मैडम को देना चाहूँगा।
बिल्कुल, बिल्कुल, हम सभी दे रहे हैं।
इन्होंने कोरोना इन्होंने कोरोना काल में भी जो है बच्चों की प्रैक्टिस नहीं रुकवाई और पीछे भी लगातार ये मेहनत करती रहे। हम तो आशा करते हैं कि बच्चे आगे जाके नेशनल भी खेले, एशियाई भी खेले और पूरे वर्ल्ड में इन बच्चों का परचम लहराए।
बहुत बढ़िया, जोरदार तालियां एक बार, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरह से हमारी बेटियां आगे बढ़ रही हैं और उनका प्रोत्साहन भी किया जा रहा है, यह भी बहुत जरूरी था। आप देख पा रहे हैं इनके गलों में जो ये नोटों की माला सुशोभित हो रही है, ये निश्चित तौर से इनको प्रेरित करेगी और अधिक मेहनत करने की, और अधिक अनुशासन के साथ अपने गुरु का सम्मान करने की। ये बहुत बड़ी बात है कि हमारे क्षेत्र की लड़कियों को लगातार प्रोत्साहित किया जा रहा है, खिलाड़ियों को भी प्रोत्साहित किया जा रहा है। अंत में मैं नीलम जी से एक बड़ा मैसेज चाहूँगा, क्योंकि काफ़ी छोटे बच्चे हैं, हम सबसे परिचय नहीं कर पाए। हम नीलम जी से ही चाहेंगे कि वो आपको शुभकामनाएं दे और आपके लिए एक मैसेज।
देखिए संजय जी, मैं तो सभी बेटियों को अपनी तरफ से, अपने दिचाऊ गांव और नंगली गांव की सरदारी की तरफ से यही आशीर्वाद देती हूँ कि ये अपने फील्ड में अपना ध्यान केंद्रित करे, अच्छा खेले और अपने क्षेत्र के साथ साथ अपने कोच का, अपने माँ बाप का, अपने क्षेत्र का, अपने देश में ही नहीं अपितु पूरे विश्व में नाम रोशन करे। और हमारे लिए जो कल एक चौरानवे साल की हमारी दादी जो पूरे विश्व में मेडल लेकर नाम जिन्होंने रोशन किया है, वो उनको अपना रोल मॉडल बनाकर कि इतनी बुजुर्ग होते हुए भी उनकी will power को सलाम करते हुए मेहनत करे और आगे बढ़े और विजय हासिल करे।
जी धन्यवाद।
जी।